इधर राजनांदगांव लोकसभा में भाजपा द्वारा चुनाव में दुष्प्रचार तथा आचार संहिता उल्लंघन का आरोप लगाते हुए कांग्रेस के प्रतिनिधि मंडल ने मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय में शिकायत की। कांग्रेस नेता शैलेश नितिन त्रिवेदी और कन्हैया अग्रवाल के नेतृत्व में पहुँचे प्रतिनिधि मंडल ने भाजपा पर आचार संहिता का उल्लंघन का आरोप लगाया। शैलेश नितिन त्रिवेदी ने कहा कि भाजपा मोदी के फोटो वाले थैलों का वितरण कर रही है। इसके अलावा उन्होंने कांग्रेस प्रत्याशी और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के खिलाफ भी दुष्प्रचार करने का आरोप लगाया है और भाजपा के खिलाफ चुनाव आयोग में शिकायत की है।
चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, चुनाव आयोग में राजनीतिक दल शिकायत करने पहुंच रहे हैं और अब से कुछ देर पहले जो है कांग्रेस के प्रतिनिधि मंडल ने भी यहां पर शिकायत की है। कांग्रेस नेता शैलेश नितिन त्रिवेदी के नेतृत्व में प्रतिनिधि मंडल पहुंचा था और आप देख सकते हैं यहां पर शिकायत की कॉपी भी है। अब सीधे हम शैलेश नितिन त्रिवेदी जी से ही बात कर लेते हैं। आप लोग शिकायत करने पहुंचे थे, क्या शिकायतें हैं?
भाजपा पूरे देश में, पूरे छत्तीसगढ़ में और राजनांदगांव लोकसभा क्षेत्र में विशेषकर अपनी हार को लेकर भयभीत है, इसलिए उनके द्वारा लगातार निर्वाचन नियमों का उल्लंघन किया जा रहा है, आचार संहिता का उल्लंघन किया जा रहा है और कांग्रेस के द्वारा इसकी सप्रमाण शिकायतें निर्वाचन आयोग को की जा रही हैं। सबसे पहले मोदी जी के तस्वीर वाले झोलों में अन्न बांटने का मामला हो, जब आचार संहिता लागू हो चुकी है तो आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन करते हुए अनाज वाले थैले सिर्फ राजनांदगांव नहीं, पूरे छत्तीसगढ़ में और पूरे देश में जिस तरीके से राशन दुकानों में उपयोग किए जा रहे हैं वह बेहद अनुचित है, आपत्तिजनक है। इसके बाद मोहला मानपुर क्षेत्र के पहले सत्रह और उसके बाद चौबीस मतदान केंद्रों को, संवेदनशील क्षेत्र के मतदान केंद्रों को शिफ्ट किया गया। अगर सरकार उन मतदान केंद्रों को शिफ्ट कर रही है तो वे गांव वाले दो किलोमीटर से लेकर सात किलोमीटर की दूरी कैसे तय करेंगे? ये वो बूथ हैं जहां पर परंपरागत रूप से कांग्रेस जीतती रही है।
आयोग की ओर से क्या आप लोग को आश्वासन मिला है?
आयोग के द्वारा निर्णय पर पुनर्विचार करने का आश्वासन मिला है और आज हमने भाजपा के द्वारा आचार संहिता का उल्लंघन करके धर्म, जाति और भय पैदा करने वाले सोशल मीडिया वीडियो की शिकायत की है, जिसमें हमने पेन ड्राइव में उस वीडियो की कॉपी भी दी है। हमने इस मामले में कड़ी से कड़ी कार्यवाही की मांग भी की है।
ये बस्तर में भी एक शिकायतें आई थी, उसके बाद जो निर्वाचन आयोग ने वहां के प्रत्याशी के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई है, खासकर कांग्रेस प्रत्याशी।
बस्तर में कांग्रेस प्रत्याशी ने होलिका दहन की लकड़ी के लिए अपनी ओर से दान दिया था और अभी तो वे प्रत्याशी घोषित भी नहीं हुए हैं। उनके द्वारा इसके बदले में किसी प्रकार से वोट की मांग नहीं की और किसी प्रकार से कोई उल्लंघन का मामला नहीं है। भाजपा तिल का ताड़ बनाने की कोशिश कर रही है, बिना बात का विवाद पैदा कर रही है। ये जो गंभीर शिकायतें कांग्रेस द्वारा की जा रही हैं, इनसे ध्यान हटाने की साजिश है।
आयोग, आयोग ने जो है भाजपा की शिकायत पर तुरंत संज्ञान लिया, आपने आज शिकायत किया, लग रहा है तुरंत संज्ञान लेके कार्रवाई करेंगे?
हमें चुनाव आयोग पर पूरा विश्वास है। हम ये लगातार चार शिकायत कर चुके हैं। हमें पूरा विश्वास है कि निष्पक्ष निर्वाचन के लिए आयोग हमारी बात सुनेगा।
ये थे कांग्रेस नेता शैलेश नितिन त्रिवेदी, जिनका साफ कहना है कि उन्होंने अपनी ओर से शिकायत कर दी है और उनकी जो शिकायत है उस पर जो है आयोग जो है निष्पक्ष कार्रवाई भी करेगा। कैमरामैन अविनाश चौबे के साथ मनोज नायक, I N H twenty four into seven.